नमस्कार दोस्तों, आज के इस YouTube चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको apeda certificate के बारे में बताने वाला हूँ कि किस कंडीशन में आपको apeda लाइसेंस लेना चाहिए और किस कंडीशन में नहीं लेना चाहिए और आपके क्या प्रोडक्ट हैं तो फिर आप apeda certificate ले सकते हो और क्या प्रोडक्ट नहीं है तो नहीं ले सकते। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। और मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो ताकि business se related जो भी सर्ट business से रिलेटेड सर्टिफिकेट के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए उसके बारे में कंप्लीट वीडियो आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए, जैसा कि ये हमारी वेबसाइट है legalbluebird.com और हमारे YouTube चैनल का भी नाम है legalbluebird.com, हमारी वेबसाइट है। अगर business से रिलेटेड आपको कोई भी सर्विसेज चाहिए, जैसे कि आप देख सकते हो GST registration, Udyam registration, shop act licence, import export code and food licence, JAM registration, APEDA certificate, ये हो गए आईएसओ, हलाल, जीएमपी, हैकअप, ये सारे सर्टिफिकेशन और सर्टिफिकेट्स वगैरह अगर चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करना, Legal Blue Bird, और वेबसाइट का नाम है legalbluebird.com। ठीक है, तो चलिए वीडियो को हम लेट ज़्यादा लेट नहीं करते हैं, तो हम सीधा मुद्दे पे आ जाते हैं। देखो, जो apeda registration होता है ना, apeda registration एग्रीकल्चर प्रोडक्ट वालों के लिए होता है कि जैसे कि आप लोग कोई एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के बारे में एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करने की सोच रहे हो तो उस कंडीशन में आपको apeda certificate लेना होता है। तो जैसा कि मैं आपको बता देता हूँ सर्टिफिकेट देखने में कैसा लगता है। तो ये रहा apeda certificate आपका, ये रहा apeda certificate, कंप्लीट सर्टिफिकेट है, यही इसी तरीके से आपका सर्टिफिकेट आता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप आ, आ, कोई business स्टार्ट करना चाहते हो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का और आपके प्रोडक्ट एग्रीकल्चर टाइप से प्रोडक्ट हैं जो apeda के कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, तो आपको सर्टिफिकेट apeda certificate लेना होगा, जिसका दूसरा नाम RCMC certificate भी है। और इसको लेने के लिए सबसे पहले आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, जिसको लोग आईसी सर्टिफिकेट भी कहते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, बता देता हूँ कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट सर्टिफिकेट जो होता है, सबसे पहले ये चीज़ आप लोगे, उसके बाद ही apeda आप अप्लाई कर सकते हो। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसकी जो कैटेगरी होती है, किस कैटेगरी में आते हो तो आपको सर्टिफिकेट लेना ही पड़ेगा। अगर आप लोग नहीं लेते हो सर्टिफिकेट तो जो आपके प्रोडक्ट होते हैं एग्रीकल्चर वाले, तो कस्टम क्लियरेंस वाले आपका वहाँ पे शिपमेंट करेंगे ही नहीं, आपका माल वहीं पे रोक देंगे और ये सर्टिफिकेट मांगेंगे। और मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि इस सर्टिफिकेट की जो वैलिडिटी होती है वो पाँच साल के लिए होती है। पाँच साल, हर पाँच साल के बाद आपको इसे रिन्यूअल कराना होगा। जैसा कि आप देख रहे हो अभी लेटेस्ट में मैंने किया 2021 में रजिस्ट्रेशन किया था और इसकी वैलिडिटी है 2026। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये पाँच साल के लिए ही वैलिड होता है। अगर आप चाहो कि एक साल के लिए लेना, दो साल के लिए लेना, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है, ये पाँच साल के लिए ही बनता है। और सर्टिफिकेट में यहाँ पे आपका आईसी कोड मेंशन रहेगा, यहाँ पे स्थापना की तिथि किस डेट को ये आपका अप्रूवल हुआ और आपका रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आपको दिख जाएगा। और आप किस कैटेगरी में अप्लाई किए हो, मर्चेंट में, मैन्युफैक्चरर में या मर्चेंट का मैन्युफैक्चरर, तो यहाँ पे आपकी कैटेगरी आ जाती है। और यहाँ पे जो भी प्रोप्राइटर होते हैं, प्रोप्राइटर या पार्टनर, डायरेक्टर, यहाँ पे इनका नाम आ जाता है सर्टिफिकेट में। और यहाँ से इनका नाम आता है जिन्होंने आपका सर्टिफिकेट किस तारीख को अपडेट यहाँ पे अप्रूव किया है और क्या नाम है इनका। ठीक है, ये सारी चीज़ें होती हैं। चलिए मैं कैटेगरी इनके यहाँ पे सेकंड पेज में आप देखोगे सर्टिफिकेट का जो सेकंड पेज होगा, यहाँ पे इनके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन वगैरह हैं, तो चलिए इनको पढ़ेंगे तो काफ़ी टाइम हो जाएगा और वीडियो भी हमारी लंबी बन जाएगी। तो चलिए मैं कैटेगरी दिखा देता हूँ। देखो apeda का जो कैटेगरी होता है तो यहाँ पे दे रखा है फ्लोरिकल्चर्स एंड सीड्स। अगर आपके पास किसी फल फल या फ्रूट्स के जो है भी है, वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स के कोई भी बीज वगैरह हो या जड़ी बूटी हो, herbal products like medicine plants वगैरह हैं, अगर ये सारी चीज़ें आप एक्सपोर्ट करने की सोच रहे हो तो इस कंडीशन में भी आपको apeda certificate लेना ही होगा। हम सेकंड की बात करें तो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स यहाँ पे दे रखा है कि अगर आपके पास फूड्स फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स को आप एक्सपोर्ट करने की सोच रहे हैं तो इस कंडीशन में भी आपको apeda certificate लेना होगा। और जो थर्ड है वो है preserve pre processed fruits and vegetables. जैसे हमारे पास कुछ होते हैं प्रोडक्ट्स होते हैं, जैसे सूखे फल्स वगैरह हो गए, सब्जियां हो गए, जिनको हम सुखा के खाते हैं, जैसे कि अचार हो गया, मैंगो पल्प हो गए, इस टाइप के अगर प्रोडक्ट है को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो इस कंडीशन में भी आपको apeda लेना होगा। और पशु से रिलेटेड जैसे कि इनके मांस, मीट, ये सारी चीज़ें अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, जैसे भैंसे का मांस हो गया, भेड़ बकरी का मांस, कुक्कुट उत्पाद, डेयरी उत्पाद, पशु आती, और शहद, अन्य पशुओं का मांस, अगर ये चीज़ करते हो तो भी आपको एक्सपोर्ट तो apeda लाइसेंस लेना होगा। पांचवी जो कैटेगरी है अदर प्रोसेस्ड फूड्स, जैसे मूंगफली हो गया, ग्वार गम हो गया, गुड़ हो गया, कोको उत्पाद, अनाज निर्मित उत्पाद, सेरेल्स वगैरह, तो इस कंडीशन में भी आपको सर्टिफिकेट लेना ही होगा apeda का। और जो सिक्स हमारा है, सिक्स नंबर, ये है सेरेल्स, अनाज, जैसे कि बासमती चावल वगैरह आजकल लोग बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इंडिया से ख़रीद के वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं अदर कंट्री में, चावल, बासमती चावल, गेहूँ। तो इन टाइप के अगर प्रोडक्ट्स हैं आपके पास और इनको आप एक्सपोर्ट करने की सोच रहे हो तो आपको एक्सपोर्ट करना ही पड़े, तो आपको apeda certificate लेना ही पड़ेगा। apeda certificate लेने के लिए आप या तो हमारी वेबसाइट पे आ जा आ सकते हो Legal Blue Bird, तो यहाँ से हमारा कॉन्टैक्ट नंबर लेके आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, या तो आप यहाँ पे apeda पे आओगे, अप्लाई नाउ पे क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद आप अपनी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे हमें name, mail ID, contact number, message, इसके थ्रू आप अपना नंबर हमें दे सकते हो। हम आपका सर्टिफिकेट ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे और हम इतने दावा के साथ बोल सकते हैं कि दो दिन में हम, जिसमें सैटरडे संडे इंक्लूड नहीं रहेगा क्योंकि गवर्नमेंट की छुट्टी होती है इस दिन, और दो दिन में ही हम आपको आप, आपका apeda certificate दे देंगे और उसका यूज़र आईडी जो पासवर्ड होता है वो भी हम प्रोवाइड करा देते हैं। ठीक है, तो जैसा कि मैं एक चीज़ और आपको क्लियर करा दूँ, इसमें गवर्नमेंट फ़ीस, आपका जो डाउट होता है गवर्नमेंट फ़ीस के रिगार्डिंग कि इसकी गवर्नमेंट फ़ीस क्या लगती है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसकी जो गवर्नमेंट फ़ीस होती है वो फाइव थाउजेंड होती है, फाइव थाउजेंड गवर्नमेंट फ़ीस होती है और इस पर एटीन परसेंट जी एस टी लगते हैं। तो एट्टी फाइव थाउजेंड पे एटीन परसेंट जो जी एस टी लगते हैं वो हो जाते हैं नौ सौ रुपये। टोटल इंक्लूड करके फाइव थाउजेंड नाइन हंड्रेड जो होती है वो गवर्नमेंट फ़ीस होती है। और इसका टोट-, टोटल जो लेते हैं हम वो टेन थाउजेंड जो आपका रहेगा, टेन थाउजेंड फ़ीस रहेगा हमारी। मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे हमारा जो फीस रहेगा, our fees will be ये हमारा जो है टेन थाउजेंड हमारी फ़ीस रहेगी। टेन थाउजेंड में जो रहेगा उसमें आपका गवर्नमेंट फ़ीस भी इंक्लूडेड रहेगा, सब कुछ। टेन थाउजेंड में हम आपको apeda certificate provide करा देंगे और विद इन टू डेज़ में आपको apeda certificate आपको आपके मेल आईडी पे मिल जाएगा। तो हमसे कांटेक्ट करने के लिए आप हमारे इस नंबर को नोट कीजिए। Legal Blue Bird W website जो है जो W W dot legal blue bird dot com, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है six three nine zero eight three one nine two eight. इस नंबर पे आप हमसे कॉल कर सकते हो। हमारा व्हाट्सअप नंबर भी यही है और apeda के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए आप हमसे कॉल पे भी ले सकते हो। और अगर आप apeda certificate लेना चाहते हो तो आप हमें सेम नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। ठीक।